Hello students, welcome back to our YouTube channel NB creator. आज हम बात करेंगे, देखिएगा लास्ट लेक्चर में हमने Fourier Cosine Transform का डेफिनेशन और एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल देखा था। इस video में हम तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएँगे। एक फर्स्ट ए वाला, find the Fourier Cosine Transform, इसको हम निकालेंगे। सेकंड हम भी बता देते हैं, सेकंड करेंगे हम इसको और थर्ड करेंगे इसको। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से आपके चार क्वेश्चन हो जाएँगे यहाँ पर, ठीक है ना। और एक क्वेश्चन हमने पहले ही लेक्चर में कंप्लीट कर लिया है। तो video शुरुआत करने से पहले इतना कहेंगे, video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हो वो Playlist में जाकर पूरे लेक्चर देख सकता है। आपको क्रम बाई क्रम तरीके से पूरे आपको सिलेबस के हिसाब से पूरे आपको लेक्चर यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर find the Fourier Cosine Transform निकालना है। यहाँ पर आपकी पूरी लिमिट दी गई है और यहाँ पर वैल्यू दी गई है एफ ऑफ एक्स की, ठीक है ना। तो f of x equal to यानी एक्स की वैल्यू जीरो टू वन के बीच में है तब एफ ऑफ एक्स की वैल्यू एक्स है, और जब एक्स की वैल्यू वन और टू के बीच में है तब वैल्यू हमारी टू माइनस एक्स है, और एक्स ग्रेटर देन है हमारा टू तब वैल्यू हमारी ज़ीरो है। तो हम इसको, जो हमारी लिमिट है इसको हम डाइवर्ट कर लेंगे। तो लिखेंगे the Fourier Cosine Transform of f x is given by, जो हमारी डेफिनेशन होती है उस डेफिनेशन से हम लिख लेंगे क्या होती है, देखिएगा F C of S equal to integration zero to infinite f of x into cos s x d x. अब देखिएगा पहली हमारी तीन यहाँ पर लिमिट हम यहाँ पर अलग अलग कर देंगे। पहली हमारी जो जाएगी जीरो टू वन, ठीक है ना। यहाँ पर हमारी एफ एक्स की वैल्यू हमारी क्या मिलेगी, एक्स, तो यहाँ, यहाँ पर एफ एक्स इक्वल टू हमने एक्स लिख दिया है, ठीक है ना। और cos s x d x, यहाँ पर एस छूट गया, डी एक्स प्लस इंटीग्रेशन। अब हमारी दूसरी क्या है, वन से लेके टू तक, और x की वैल्यू टू माइनस एक्स दी गई है, तो plus integration one to two, two minus x cos s x d x plus integration two to infinites और कॉस एफ एक्स की value zero into cos s x d x. तीनों हमने ये लिख दी हैं, ठीक है ना। अब हम इसका सॉल्यूशन करेंगे, देखिएगा अब हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेशन करेंगे फर्स्ट और सेकंड के टर्म से। पहले हम इसको जीरो कर देते हैं, हमें सॉल्यूशन इसका और इस दोनों का हमें बस सॉल्यूशन करना है, और थर्ड टर्म्स हमारा जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। तो देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड फंक्शन लगाएँगे तो फर्स्ट फंक्शन सेकंड का इंटीग्रेशन क्या होता है, कॉस एक्स का साइन एक्स और एस एक्स का s minus integration differentiation of first function का एस हो जाएगा, फिर हमारा सेकंड फंक्शन का differentiate cos s x upon s, और फिर पूरे का हमारा कॉस एक्स का, आ, कॉस एक्स का हमारा साइन एक्स और साइन एक्स का फिर से हमारा कॉस एक्स और वन अपॉन एक्स, तो हमारा क्या हो जाएगा एक्स एस स्क्वायर। हम इसको बता देते हैं पूरा करके, एक मिनट देखिएगा। इसका करना है तो इसको मान देते हैं हम फर्स्ट फंक्शन, इसको मान देते हैं सेकंड फंक्शन। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, first function integration of second function, ठीक है ना, minus integration differentiation of first function, फिर हमारा सेकंड का इंटीग्रेशन, फिर हमारा पूरे का जो हमारा रहेगा इंटीग्रेशन, ठीक है। इसको हम सॉल्व करते हैं तो कॉस, कॉस एक्स का हमारा क्या होता है साइन एस एक्स, और हमारा एस एक्स का हमारा क्या हो जाएगा एस, ठीक है ना। यहाँ पर अभी लिमिट हटा देते हैं, अभी लिमिट नहीं देखते हैं, पहले हम सॉल्यूशन करेंगे। इंटीग्रेशन जीरो टू वन, अब यहाँ से हम एक्स का क्या हो जाएगा वन, और कॉस एक्स का हमारा क्या होता है साइन एक्स, और नीचे हमारा क्या बचेगा एस, ठीक है ना। अब डी एक्स, अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, देखिएगा x sine S x upon S, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या है साइन एक्स का हमारा क्या हो जाएगा कॉस एक्स, और एस एक्स का हमारा एस पहले से है और एस फिर आ गया, ठीक है ना। तो हमारा क्या हो जाएगा देखिएगा x sine x sine S x upon S, यहाँ पर हमारा क्या बचा minus cos S x upon S square, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब हम चाहें तो पूरे का देखिएगा, अब हम यहाँ से यहाँ लिमिट जीरो टू वन हमारी दी गई है तो इसका हम निकाल लेंगे zero to one, upper limit minus lower limit लगा देंगे, और यहाँ पर एस की जगह हम, अ, यहाँ से हम एक्स के लिख रहे थे तो एक्स की जगह अपर लिमिट लोअर लिमिट रख के इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने किया, यहाँ पर हमने डायरेक्ट लिख दिया है तो कंफ्यूज मत होना आप, ठीक है ना। सेम इस तरीके से इसका करेंगे, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का integration minus second function first का डिफरेंशिएट ओवरऑल फर्स्ट का इंटीग्रेशन, ठीक है ना। इसकी लिमिट हमारी वन टू टू दी गई है, upper limit minus lower limit लेंगे तो वह एक्स की जगह पहले वन रखेंगे और फिर ज़ीरो रखेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर अभी पहले हमने व्यवस्थित किया है, यहाँ पर इसको व्यवस्थित करने के बाद इसकी लिमिट ले ली है, तो यहाँ पर हमारा साइन एस अपॉन एस बचा, यहाँ पर माइनस जीरो, फिर यहाँ पर cos S upon S square minus, अब कॉस जीरो की वैल्यू हमारी वन हो जाएगी, वन अपॉन एस स्क्वायर, यहाँ पर हमारा टू माइनस टू जीरो हो जाएगा, यहाँ पर हमारा क्या बचेगा, अ, यहाँ पर, अ, साइन टू एस, ठीक है ना, कॉस टू माइनस टू, तो जीरो, तो ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा, अब यहाँ पर हमारा फिर हम यहाँ पर बंद रखेंगे तो यहाँ पर हमारा देखिएगा क्या होगा, जो यहाँ पर साइन एस अपॉन एस है, ठीक है ना, यहाँ पर हमने टू माइनस वन रखा तो यहाँ पर बना गया, यहाँ पर साइन एस वन तो साइन एस अपॉन वन। अब यहाँ पर इसमें टू रख दीजिए तो यहाँ पर cos two s upon s square minus का और माइनस माइनस प्लस क्योंकि लोअर लिमिट है, यहाँ पर cos s upon s square. तो देखिएगा साइन एस अपॉन एस से sine s upon s cancel out हो गए, बचा क्या, minus cos two s upon s square, two cos s upon s square minus one upon s square. One upon s square को कॉमन ले लेंगे, माइनस को बचेगा क्या अंदर cos two s minus two cos s plus one, यही हमारा आंसर है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन को, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पेपर में काफ़ी ज़्यादा वो देखने को मिलता है और लेंदी है, तो उसको पूरा आप जरूर देखिएगा।